इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीरियल Anupamaa को लेकर। आप सबकी जानकारी के लिए बता दें कि सीरियल Anupamaa में काफ़ी ज़्यादा ड्रामा चल रहा है। यहाँ पर हम बात करेंगे जैसे कि वनराज शाह जो है वो शाह हाउस छोड़कर गायब हो चुके हैं, करोड़ों का घोटाला किए हैं और भाग गए हैं। यहाँ पर उनकी बेटी जो है काफ़ी ज़्यादा अकेली पड़ गई है, यानी कि हम बात कर रहे हैं Maahi की। Kavya और वनराज शो से गायब हो चुके हैं और उनकी बेटी Maahi का रो रो कर बुरा हाल है, क्योंकि Maahi बेहद अकेली है। वो अपने पिता के रहते हुए भी अकेली थी, सिर्फ उनकी मामा यानी कि Kavya जो थी उसका देखभाल करती थी और यहाँ पर वो अब अकेली हो चुकी है। लेकिन अब शाह हाउस में जो है तोशु का राज चल रहा है। तोशु जो है वनराज शाह बनने की कोशिश कर रहा है, हर किसी पर अपना दबाव डाल रहा है। वो चाहता है कि वो जैसा सोचे, जैसा कहे वैसा सब लोग करें, यानी कि उसकी उंगली पर शाह परिवार नाचते रहे। लेकिन यहाँ पर तोशु ने एक हरकत कर दी है। क्या किया है आइए जानते हैं हम इस वीडियो में। तो आप सबकी जानकारी के लिए बता दें कि तोशु ने Maahi को यानी कि वनराज और Kavya की बेटी Maahi को शाह हाउस से निकालकर बाहर फेंक दिया है और Maahi जो है वो पहुंच गई है आशा भवन यानी कि Anupamaa के पास। Anupamaa जब Maahi को देखती है तो उसे बहुत बुरा लगता है और वो Maahi को गोदी में लेके उसे चुप कराती है, कहती है कि आज से ये तुम्हारा घर है। तो इस तरह से आप सबकी जानकारी के लिए बता दें कि Anupamaa को शुरू से ही देखा गया है कि वो बच्चों को किसी अनाथ को गोद लेती है, उसके अपने बच्चे होते हुए भी वो दूसरों के बच्चों को गोद लेती है। और यहाँ पर ये भी लगता है कि अब Maahi भी Anupamaa के साथ ही रहेगी, यानी कि Anupamaa Maahi को गोद लेगी। तो इस तरह से आशा भवन में अब Maahi का एक घर मिल गया है। और क्या कहना चाहेंगे आप लोग, क्या वनराज शाह की वापसी होगी? क्या Kavya जो है अपनी बेटी के बचाव के लिए तोशु से भिड़ने के लिए आएगी anupamaaserial में? इसके लिए एक कमेंट कीजिए और हाँ, जाते जाते हमें फॉलो और सब्सक्राइब करते जाइए।